नमस्कार दोस्तों, Upsc hindi के स्टडी प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। तो मैंने आप लोगों से कहा था कि जो Gandhi ji का राष्ट्रीय आंदोलन है उस पर हम लोग प्रश्न जरूर करेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं <clears throat> गांधी और उनके प्रारंभिक आंदोलन पर प्रश्न। लेक्चर थोड़ा छोटा होगा, उन्हीं प्रश्नों को शामिल करूंगा जो थोड़े से इंपॉर्टेंट है, या देखूंगा लेक्चर थोड़ा तेजी से लेकर के जाऊंगा और 20 मिनट के आसपास का ये लेक्चर होगा, जिसमें बस आपको ये बताना चाहता हूँ कि प्रश्न की जो प्रकृति है, खास करके गांधी और उनके प्रारंभिक आंदोलनों से किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर हम लोग वही सेम पैटर्न फॉलो करेंगे कि हम लोग थोड़ा सा ब्रीफ थ्योरी पढ़ेंगे, फिर टेक्स्ट पढ़ेंगे और उसके बाद फिर जो इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे वो आपसे पूछे जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, करमचंद गांधी दीवान थे। तो मैंने आपको दो बताया था कि पोरबंदर और राजकोट के हैं ही हैं। क्यों? क्योंकि पोरबंदर में पैदा हो रहे हैं, राजकोट में उनकी शिक्षा दीक्षा हो रही है। किसकी हो रही है? तो मोहनदास करमचंद गांधी या गांधी बापू, ठीक है, उनकी हो रही है। और बंकानेर के भी हैं, तो उपयुक्त सभी राज्यों के यहाँ पर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है यहाँ पर कि साउथ अफ्रीका साउथ अफ्रीका में रहने वाले की अवधि में महात्मा गांधी ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया? तो यह भी मैंने आपको बताया था कि इंडियन ओपिनियन जो थी वो कई भाषाओं में, खास करके हिंदी, गुजराती, तमिल और अंग्रेजी, ठीक है, इन चार भाषाओं में वहां से <clears throat> यहाँ पर लिखा भी हुआ है, ठीक है, इन चार भाषाओं में वहां से प्रकाशित होती थी। कब प्रकाशित होना स्टार्ट हुई थी? तो 1904 में, सॉरी उसके बारे में नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो इंडियन ओपिनियन को वहां से प्रकाशित करते थे। फिर आता है एम के गांधी किस चीज के समर्थक थे? तो इसमें भी था कि ये जो है दार्शनिक अराजकतावाद के समर्थक थे, ठीक है। कहते थे कि अगर मुझे कोई फिलोसॉफिकल अनार्किस्ट कहेगा तो मुझे कोई गुरेज नहीं है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी मैंने आपको बताया था और डायरेक्टली वहां से प्रश्न आया हुआ है। अगला हम लोग देखते हैं, एक सेकेंड, हम्म अगला है कि निम्न में से Gandhi ji के रामराज के युगल सिद्धांत कौन थे? तो मैंने आपको बताया था सत्य और अहिंसा, ठीक है। तो ये Gandhi ji के राम राज्य के युगल सिद्धांत थे, यानी कि इन दोनों की सहायता से Gandhi ji ये चाहते थे कि राम राज्य की स्थापना की जा सकती है। Gandhi ji की दृष्टि में अहिंसा का अर्थ क्या था? अहिंसा का अर्थ था कि सत्य की प्राप्ति का रास्ता। तो ये पॉइंट याद रखेंगे, 1994 में आया था और उस हिसाब से आंसर जो था वो ए माना गया था, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि सत्य और अहिंसा को निरपेक्ष रूप से अंगीकार करना आवश्यक है, ऐसा Gandhi ji कहते थे। और अहिंसा मेरे धर्म का सिद्धांत है, वही मेरे कर्म का अंतिम सिद्धांत है। सत्याग्रही का अनिवार्य कर्तव्य है कि वह अहिंसा द्वारा सत्य का साक्षात्कार करने का प्रयत्न करे। तो एक पॉइंट और इसमें ये चीज़ देखना है कि जो भी ऐसे कोट होते हैं ना, वो अगर आप मेंस में डायरेक्टली यूज कर लेते हो तो उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा। और Gandhi ji एक ऐसा टॉपिक है जो कि आप पेपर वन के लिए, ठीक है, हिस्ट्री के साथ साथ अगर आप एस्से लिख रहे हो या एथिक्स का पेपर दे रहे हो तो वहां दोनों तीनों जगह जो है Gandhi ji के इस कोट की जरूरत आपको पड़ सकती है।
अगला इसमें है कि गांधी के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है कि बिना मार्क्सवाद के मार्क्सवाद, बिना समाजवाद के समाजवादी, बिना व्यक्तिवाद के व्यक्तिवादी, या समाजवादियों में एक व्यक्तिवादी और समाजवादियों में एक मार्क्सवादी। तो जो करेक्ट आंसर है वो यही है कि समाजवादियों में एक व्यक्तिवादी और समाजवादियों में एक मार्क्सवादी। अब सपोज करो कि जो मैंने पढ़ाया उसमें ये चीज आपको नहीं मिल रही है, ठीक है, तो ये क्लेम करने की जगह देखिए टॉपर कैसे बनते हैं या एग्जाम कैसे निकलता है, अभी मैं आपको बिल्कुल वो बता रहा हूं ना जो एक्चुअली होता है। देखिए अब कुछ लोग ऐसे कहेंगे कि सर जो बताए थे, जो पढ़ाए थे, या अगर आप किसी पेड कोचिंग में पढ़ते रहते तो आप कहोगे कि ये वाला पॉइंट नहीं पढ़ाए थे और उसी से क्वेश्चन आया, ठीक है। तो देखिए कोई भी मास्टर, कोई भी, ठीक है, वन टू ऑल किसी भी कोचिंग का कुछ भी पढ़ा देगा, एग्जैक्टली हूबहू चीज़ें कुछ ऐसी होंगी थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट जो नहीं आएंगी examination में। तो वहां पर आपका कर्तव्य क्या है कि अगर ऐसे प्रश्न, जैसे मान लीजिए ये प्रश्न हुआ कि कौन सा सही है, तो इसमें Gandhi ji का कथन है कि भाई समाजवादियों में एक व्यक्तिवादी और समाजवादियों में एक मार्क्सवादी। अब इस स्टेटमेंट को ना डायरेक्टली जो आप, आपकी शॉर्ट नोट बनेगी उसमें आप ऐसे डायरेक्टली लिख लोगे कि Gandhi ji क्या कहते थे, ठीक है, रादर देन किसी से झगड़ा नहीं करना है, सीधे इसको लिखो, इसको याद करो और examination में अगर ऐसा प्रश्न आए तो टिक करके चले आओ, सिंपल सा फंडा है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सत्याग्रह रणनीति में सबसे आ, किसे सबसे अंतिम स्थान प्राप्त था? तो मैंने आपको बताया था कि जो भी हड़ताल होती है, Gandhi ji कहते थे मैं अपने सत्याग्रह में हड़ताल को सबसे नीचे रखता हूं और सबसे ऊपर किसको रखता हूं, तो उसमें उपवास सबसे कारगर हथियार इन्होंने बताया था। फिर कह रहा है कि Gandhi ji के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है। जैसे पहला है कि सत्याग्रही का उद्देश्य शत्रु को पराजित करना है, सत्याग्रही को शस्त्र का शस्त्र अहिंसा है, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ, सत्याग्रही को अपने संकल्प में दृढ़ विश्वास होना चाहिए और सत्याग्रही को विरोधियों के प्रति द्वेष भाव नहीं रखना चाहिए। तो देखिए सत्याग्रही को द्वेष भाव नहीं रखना चाहिए, अपने संकल्प पर अडिग रहना चाहिए जो भी सत्याग्रही है उसको, ठीक है। उसके बाद यहां पर दे रहा है सत्याग्रही का शस्त्र क्या है, अहिंसा है, उसको अहिंसा का पालन करना चाहिए। <clears throat> यहां पर Gandhi ji एक स्टेटमेंट कहते हैं, ये भी मैंने आपको बताया था कि शत्रु को पराजित करने का उद्देश्य लेकर के सत्याग्रही नहीं जानता जाता है, क्या करता है, शत्रु का हृदय परिवर्तन करने का उद्देश्य लेकर के जाता है। देखिए उस पॉइंट से भी मिल गया, हृदय परिवर्तन का उद्देश्य लेकर के सत्याग्रही जाता है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। <clears throat> थोड़ा तेजी के साथ ही प्रश्न करेंगे और अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो कि यस सर समझ आ रहा है। आप बस कमेंट बॉक्स में कर देना यस सर समझ आ रहा है, ठीक है। ये इंग्लिश में लिख सकते हो गॉट इट, <clears throat> ठीक है। चलो, Gandhi ji के अनुसार हिंसा का क्रूरतम रूप क्या है? तो हिंसा का क्रूरतम रूप है कि अगर गरीबी स्थायित्व तो प्राप्त कर लेती है तो हिंसा का क्रूरतम रूप है। अब देखिए ये पॉइंट सपोज करो कि मैंने मेरे नोट्स में इंक्लूड नहीं किया था, अब ये पॉइंट आपको मिल रहा है कि हिंसा का क्रूरतम रूप बताओ, तो आपको क्या करना है, बस ऐसे लिखोगे Gandhi ji के अनुसार हिंसा का क्रूरतम रूप, सामने लिखोगे गरीबी का स्थायित्व, और हो गया काम। एक लाइन का शॉर्ट नोट बन गया, ठीक है। तो इस टोटल चैप्टर से कितने शॉर्ट नोट के क्वेश्चन बने, दो बने, ठीक है, दोनों मैंने आपको बता दिया है। चलो ठीक है, तो ये देखिए Gandhi ji कहते हैं कि poverty is the worst form of violence, कि अहिंसा का सबसे खराब रूप क्या है, <clears throat> गरीबी है। थोड़ा सा आज एक सेकंड में, अब ये प्रश्न जो है Gandhi ji को किस रेलवे स्टेशन पर ट्रेन से फेंका गया, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फेमस प्रश्न है, पीटर मारिट्सबर्ग उसका जो है ठीक आंसर है। ये भी मैंने अपने नोट्स में शामिल नहीं किया था, तो इस चीज़ को भी डायरेक्टली शॉर्ट नोट में आप लोग लिख लेंगे। अगला आता है कि एम के गांधी के निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के अधिवेशनों में से सर्वप्रथम किसमें भाग लिया, तो सर्वप्रथम भाग लिया था कलकत्ता अधिवेशन में। ठीक है, मैंने आपको बताया भी था कि दक्षिण अफ्रीका को लेकर के एक प्रस्ताव भी इसमें इन्होंने पारित करवाया था, तो पहली बार भाग लिया 1901 में, और जब भारत आए तो फिर 1915 में ये भाग लेते हैं। ठीक है, चलिए, Gandhi ji ने सेवा धर्म कहाँ अपनाया, तो ये पॉइंट भी मेरे शॉर्ट नोट में मैंने शामिल नहीं किया था। तो सेवा धर्म जो है वो Gandhi ji ने साउथ अफ्रीका में ही अपना लिया था, ये डायरेक्टली आप लोग लिख लेंगे। एक्चुअली हुआ क्या था पूरी कहानी देख लेते हैं कि दक्षिण अफ्रीका में जब Gandhi ji एक पारसी रुस्तम जी के वहाँ खोले गए धर्मार्थ हॉस्पिटल में परिचारक के रूप में अपनी सेवाएं प्रदान कर रहे थे, तो बीमार दुखियों की सेवा का कार्य आरंभ किया और वहाँ पर कंपाउंडर के रूप में भी स्वैच्छिक सेवा प्रदान किया। उन्होंने बोअर युद्ध के समय घायल सिपाहियों सिपाहियों की भी देखभाल की और सेवा कार्य किया। इसके बदले में उनको क्या मिला? इसके बदले में उनको बोअर पदक प्रदान किया गया। ठीक है ना, इसके बदले में उनको बोअर पदक प्रदान किया गया था। ये चीज याद रखना है कि सेवा धर्म कहाँ अपनाया था, तो साउथ अफ्रीका में अपनाया था, जब वो पारसी रुस्तम जी रुस्तम जी के एक धर्मार्थ अस्पताल में जो है परिचारक या आप कह सकते हो कंपाउंडर के रूप में स्वैच्छिक सेवा दे रहे थे। ठीक है, अगला हम लोग देखते हैं कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे, तो काफी आसान है, गोपाल कृष्ण गोखले जी महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। राजनीति का तात्पर्य महात्मा गांधी के अनुसार क्या था, तो इनके अनुसार था कि जन कल्याण के लिए सक्रियता जो होती है वही राजनीति है। ओके, ये नहीं है कि धर्म के विहीन राजनीति होगी, सत्य के विहीन राजनीति होगी। ठीक है, कहते थे कि राजनीति का मतलब है कि जन कल्याण के लिए अगर आपके अंदर सक्रियता है तो वो राजनीति होती है। Gandhi ji ने राजनीति का जो प्रतिमान प्रस्तुत किया है, निम्न में से कौन सी विशेषता उसमें नहीं है? तो Gandhi ji नैतिकता की बात करते हैं, मानवता की बात करते हैं और धर्म की बात करते हैं, लेकिन कभी भी सत्ता या उसके लोभ की बात नहीं करते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि Gandhi ji ने कांग्रेस से कांग्रेस से त्याग पत्र किस वर्ष दिया? ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइए कि कांग्रेस से त्याग पत्र किस वर्ष Gandhi ji ने दिया है। When did Gandhi resign from Congress? ठीक है, तो आपको ये बताना है। और ये भी मैंने आपको पॉइंट बताया कि राज्य विहीन समाज की स्थापना करना चाहते थे, यानी कि कोई सत्ता वत्ता का इनको लालच नहीं था। एक बहुत प्यारा सा क्वेश्चन आया हुआ है यूपीपीएससी जीआईसी यानी कि गवर्नमेंट इंटर कॉलेज का है ये। निम्नलिखित कथनों में से कौन महात्मा गांधी के बारे में सही नहीं है? आपको चार कथनों में से एक बताना है कि कौन सा सही नहीं है, सॉरी कौन सा सही है। ठीक है, चलिए देखते हैं, प्रश्न पढ़ते हैं और बता देते हैं कि कौन सा सही है। पहला है कि उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा राजकोट में प्राप्त की, बिल्कुल बिल्कुल सही है। वहीं के इनके पिता जो थे करमचंद Gandhi ji, वहीं के दीवान थे या उनको काबा गांधी भी कहते हैं।
दूसरा स्टेटमेंट है कि कस्तूरबा के साथ उनका विवाह तेरह वर्ष में हुआ था, तो बिल्कुल सही है, तेरह वर्ष की अल्पायु में कस्तूरबा गांधी से इनका विवाह हो गया था। उन्होंने व्याख्यान, उन्होंने विधि का अध्ययन द इनर टेम्पल लंदन में किया, तो सही है, वो अपनी एलएलबी या बैरिस्टर की पढ़ाई द इनर टेम्पल नामक इंस्टीट्यूट लंदन में करते हैं। वे रस्किन रस्किन की पुस्तक, ठीक है, जॉन रस्किन की पुस्तक अनटू दिस लास्ट से सर्वाधिक प्रभावित थे। तो चारों स्टेटमेंट मेरे अकॉर्डिंग सही है और बिल्कुल सही आंसर भी सही है। ये आपको पढ़ाया हूँ, ये नोट्स में भी था, बहुत ज़्यादा टाइम यहाँ वेस्ट नहीं करना है। सीधे उन क्वेश्चन को केवल हम लोग टारगेट करेंगे जो नोट्स में नहीं था। ये आप ही की तरह मैं भी आपके साथ पहली बारी यहाँ पर लगा रहा हूँ, ठीक है। गांधीवादी विचारधारा किन से प्रभावित रही, मतलब उसके पहले मैंने कर रखा है कई बार, लेकिन अभी वर्तमान में आपके साथ कर रहा हूँ। गांधीवादी विचारधारा किससे प्रभावित थी, तो थोरो से भी प्रभावित थे, रस्किन से भी और टॉलस्टॉय, तीनों से ही प्रभावित थे। तीनों के बारे में मैंने आपको अलग से पर्टिकुलर एक नोट्स के माध्यम से बताया है जो आपको कुछ दिन में प्रोवाइड कर दूंगा, लेकिन ये जो आज का लेक्चर है ये नोट्स में आपके नहीं जाएगा। ये पॉइंट आपको खुद से घटना चक्र खरीद के खुद से कर लेना है। घटना चक्र का पूर्वावलोकन जो बुक आती है उसी से ये चीज़ें मैं करा रहा हूँ, आप लोग खुद भी कर लीजिए। सत्याग्रह शब्द को किसने गढ़ा, ठीक है, तो ये काफ़ी आसान है, महात्मा गांधी ने ही सत्याग्रह शब्द को गढ़ा। पहले ये पैसिव रेजिस्टेंस यूज करते थे जब वो साउथ अफ्रीका में थे, लेकिन फिर बाद में उसको सत्याग्रह से रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। लेकिन अगर इसी सत्याग्रह के जगह पर दोस्तों सदाग्रह वर्ड यूज दे देता कि सदाग्रह शब्द किसके द्वारा यूज किया गया, तो ये यूज किया गया था मगनलाल गांधी के द्वारा। मगनलाल गांधी कौन है, तो मगनलाल गांधी है Gandhi ji के भतीजे, ठीक है, और उसको सुधार करके Gandhi ji ने सत्याग्रह शब्द का प्रयोग स्टार्ट किया। अगला यहाँ पर निम्नलिखित में से मोहनदास करमचंद गांधी किसके लिए सर्वाधिक जाने जाते थे, तो चार ऑप्शन है, क्रमशः देख लेते हैं कि भारतीय स्वतंत्रता को प्राप्त करने के लिए निष्क्रिय विरोध करने के लिए, वही मैंने बताया निष्क्रिय प्रतिरोध या सत्याग्रह, ठीक है, पहला पॉइंट यह हो गया। एक इस्लामी राष्ट्र स्थापित करने के लिए, तो ये तो बिल्कुल गलत है। हिंदुओं द्वारा राजनीतिक कार्य करने का विरोध करने के लिए, तो ये भी गलत है, इस तरह का कोई विरोध नहीं था। ब्रिटिश राज को समाप्त करने की हिंसा को, तो हिंसा को प्रोत्साहित नहीं करते थे, यानी कि ए जो है वो सबसे अप्रोप्रिएट आंसर है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए निष्क्रिय विरोध या उसी को बाद में सत्याग्रह के द्वारा, सत्याग्रह का पालन करने के लिए, ठीक है। अगला देख लेते हैं क्या है, कह रहा है कि निम्नलिखित से कौन कहा करते थे गलत साधन हमें कभी भी सही उद्देश्य तक नहीं ले जा सकते, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट डायरेक्टली नोट डाउन करेंगे, अपना जो भी शॉर्ट नोट बनाएंगे या मेरे द्वारा जो प्रोवाइड किया जाएगा उसमें अगर उसका प्रिंट आउट निकलवाते हैं या अगर अपना बना रहे हैं शॉर्ट नोट तो उसमें कि Gandhi ji का स्टेटमेंट है कि गलत साधन हमें कभी भी सही उद्देश्य तक नहीं ले जा सकते, एम के गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा कहा गया है, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, एक सेकेंड, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन इस सिद्धांत के प्रबल समर्थक थे कि जो नैतिक दृष्टिकोण से गलत है वह राजनीतिक दृष्टिकोण से कभी सही नहीं हो सकता? तो सिमिलर स्टेटमेंट है जो अभी हम लोग पढ़े हैं, सिमिलर ही स्टेटमेंट है। तो ये सिद्धांत के लिए इसको भी नोट डाउन कर लेंगे अपनी जो भी शॉर्ट नोट है उसमें। तो मोहनदास करमचंद गांधी ने कहा था कि जो नैतिक दृष्टिकोण से गलत है वह राजनीतिक दृष्टिकोण से कभी भी सही नहीं हो सकता, यानी कि राजनीतिक दृष्टिकोण से सही होने के लिए लोगों के विषय में सोचना चाहिए आपको, आपके अंदर नैतिकता होनी ही होनी चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न है यहाँ पर बाईसवां प्रश्न हम लोग करने जा रहे हैं कि Gandhi ji के ट्रस्टीशिप के सिद्धांत के प्रतिपाद्य के संबंध में निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही है? ट्रस्टीशिप का सिद्धांत क्या था Gandhi ji का? तो लास्ट लेक्चर में जब हम बता रहे थे, मैं बता रहा था उसमें कि Gandhi ji ने 1903 के आसपास अपनी लॉ फर्म स्थापित की है, ये नोट्स में भी मैंने बताया था। तो वहीं जोहान्सबर्ग में ही वो जो लॉ फर्म है ना, उसके ऊपर ट्रस्टीशिप का सिद्धांत लागू किया था। तो इसमें जो सबसे अप्रोप्रिएट आंसर है वो है पहला कि दक्षिण अफ्रीका के 1903 के दौरान लॉ फर्म की जब इन्होंने स्थापना की तो उसमें ट्रस्टीशिप का सिद्धांत लागू किया। ठीक है, चलिए, गांधीवादी अर्थव्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? पहला कहता है कि वे अहिंसा पर आधारित अर्थव्यवस्था पर बल देते थे, बिल्कुल करेक्ट है। केंद्रीकरण शोषण और असमानता को जन्म देता है, केंद्रीकरण जो होता है सेंट्रलाइजेशन, शोषण और असमानता को जन्म देता है, अतः अहिंसक सामाजिक संरचना केंद्रीकरण विरोधी है, बिल्कुल सही है। वे भारत में मशीनीकरण के पक्षधर नहीं थे, ये बिल्कुल सही है, वो मशीनीकरण के पक्षधर नहीं थे। ठीक है, फिर कहता है वो यूएसए में मशीनीकरण के पक्षधर नहीं थे, नहीं भाई यूएसए में क्या हो रहा है उनको क्या मतलब था। ठीक है, तो यूएसए में होता रहे मशीनीकरण, उनसे कोई मतलब नहीं है। तो इस हिसाब से डी जो है वो गलत स्टेटमेंट है, बाकी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं कि एम के गांधी के अनुसार अस्पृश्यों का सामाजिक आर्थिक सुधार संपन्न किया जा सकता है, किस तरह से उनको सामाजिक और आर्थिक रूप से सुधार सकते हैं, बेसिक दिमाग लगा के इसका आंसर करेंगे। चलिए, पहला, उनका मंदिर में प्रवेश के द्वारा, ठीक है, तो ठीक है, तो ये पॉइंट भी हो सकता है कि उनके मंदिर में प्रवेश द्वारा, लेकिन Gandhi ji के द्वारा पूछा हुआ है कि कहा हुआ है, ठीक है, इसमें क्या पूछा हुआ है Gandhi ji के अनुसार। तो Gandhi ji ने ऐसा कोई आंदोलन नहीं किया कि भाई दलितों को मंदिर में प्रवेश दो, वो ये चीज़ नहीं करते थे। दूसरा है उनको सहायता प्रदान करके, तो ये भी किया जा सकता था, लेकिन Gandhi ji कभी ऐसा नहीं कहते थे कि उनको जो है सहायता प्रदान कर दो और जैसे हैं चार दिन सहायता प्रदान करो और बाकी तीन सौ इकसठ दिन वर्ष में छोड़ दो, ऐसा भी नहीं कहते थे। उनके सामाजिक आर्थिक विकास हेतु अलग कोष बना करके या कोष अलग करके, तो ये भी Gandhi ji नहीं कहते थे। क्या कहते थे? हमेशा कहते थे इनके लिए छोटे उद्योग स्थापित किए जाए। जैसे उसमें क्या क्या था उद्योगों के बारे में मैंने उस दिन बताया था, जैसे कहते थे कि भाई गुड़ बनाना, घास कूटना, तेल पेरना, कागज बनाना, चमड़े का काम, सूत काटना, ये सारी चीजें सामाजिक आर्थिक उन्नयन कर सकती हैं, बेसिकली इंडिपेंडेंट बना सकती हैं, ठीक है, दलितों को। इसलिए Gandhi ji इस पे जोर देते थे, तो ये जो है अप्रोप्रिएट अप्रोप्रिएट होगा। अगला है गांधीयन इनोवेशन, यानी कि गांधी का नवाचार से तात्पर्य क्या है?
कि अधिक उत्पादन से ये गांधी का कोई वो नहीं है, घरेलू अर्थव्यवस्था में अधिक उत्पादन से ठीक है, मे बी डाउट हो सकता है examination में पढ़ने से। फिर है उपभोग के लिए उत्पादन से, पहले चारों ऑप्शन पढ़ लिया जाता है। फिर है कम निवेश से अधिक उत्पादन, अधिक उत्पादन अधिक लोगों के लिए, ठीक है, कम निवेश करो और अधिक लोगों के लिए उत्पादन करो। तो ये जो है गांधी का नवाचार है कि भाई इस तरह का कुछ करो कि निवेश कम करो, उत्पादन अधिक लोगों के लिए। जैसे तेल पेरना आप ले आए, ठीक है, कम निवेश किया, तेल पेरने में कितना क्या ही लग रहा है, जो बेसिक नेसेसिटीज हैं वो चीज़ लग रही हैं, एक बार ही प्लांट बैठा लिया या जिस मेथड से भी, अगर बैल कोल्हू टाइप से पेर रहे, पेर रहे हो तो उसके बाद ठीक है। तो अब अगला देख लेते हैं, अगला प्रश्न क्या है, भारत में नियोजन विकास का विरोध किसने किया? तो नियोजन विकास से क्या मतलब है कि भाई औद्योगिकीकरण और मशीनीकरण का के तरीके से, मतलब नियोजित एक विकास कर रहे हो कि मशीन लगाएंगे, उद्योग लगाएंगे, इस तरह से धीरे धीरे लेकर के जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देख भी सकते हैं कि कह रहा है कि नियोजित विकास का विरोध जो है महात्मा गांधी ने किया, ठीक, क्योंकि Gandhi ji वस्तु औद्योगिकरण और मशीनीकरण के विरोधी थे। उन्होंने कुटीर और ग्रामीण उद्योगों का समर्थन करने के साथ ग्राम को अर्थव्यवस्था की आधारभूत इकाई माना। इसीलिए वो चाहते थे कि गांवों में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट टाइप का कंसेप्ट आ जाए कि भाई गांव का जो शासन हो ना वो वहीं का एक मुखिया, जैसा कि हो रहा है, प्रधान के द्वारा चलाया जाए। उन्होंने मशीनी प्रयोग के स्थान पर श्रम परक उद्योगों को अधिक महत्व दिया। वो ये भी कहते थे कि जैसे जो भी हमारे छोटे लोग हैं, जैसे जिनके पास कम पूंजी है, उनको भी श्रम के द्वारा जो है लाभ मिले, ठीक है। तो यहाँ पर जो नियोजित विकास का विरोध है वो करते हैं महात्मा गांधी। अगला है कि निम्नलिखित में से किसने कहा था कि विदेशी वस्त्रों की बर्बादी उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है? ये भी महात्मा Gandhi ji ने ही कहा था, ये तो मेरे नोट्स में भी था। फिर कहता है कि ब्रिटेन, ब्रिटिश निर्मित उत्पादों का Gandhi ji का बहिष्कार प्रभावी हुआ क्योंकि ब्रिटेन भारत को एक बड़ा निर्मित वस्तुओं का बाजार समझता था, ठीक है। तो इसमें डायरेक्टली हम लोग आंसर कर सकते हैं कि ब्रिटेन वाले क्या करते थे, यहाँ से कपास लेकर के जाते थे, ठीक है, यहाँ से कपास लेकर के गए, कॉटन लेकर के गए, मतलब जो कच्चा रॉ मटेरियल है, फिर वहां पर ले गए, बड़ी बड़ी मशीनें लगा के रखे हैं, औद्योगिकरण वहां पर हो चुका है, मशीनों से प्रोसेस्ड कपड़े बनाए। तो दस रुपए किलो से कपास लेकर के गए, दो सौ रुपए का एक कपड़ा लेके आए। बस एक आपको जनरल बात बता रहा हूँ, ऐसे ये रियलिटी नहीं है। तो वहां से दो सौ रुपए का कपड़ा लेके आए और फिर यहाँ के बाजारों को पाट दिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि आज भी आप गांधी आश्रम में जाओगे तो आप देखोगे कि बेरंग बदरंग से कपड़े पड़े हुए हैं, ठीक है, वो दिखते हैं बदरंग, कंफर्टेबल होते हैं, हाथ से बनते हैं, लेकिन वो बदरंग से दिखते हैं। तो आप उसी तरह का सोच लो ना, फिर सामने उसके जो है टर्टल का शोरूम खुला हुआ है, अब वहाँ पे सब चम, चमक रहा है, तो इस तरह का कुछ उस समय था। तो वो जानते थे कि यहाँ भारत को लोग बाजार समझ रहे हैं, तो इसीलिए Gandhi ji विरोध करते थे। अगला है कि निम्नलिखित में से किस आंदोलन में Gandhi ji संबंधित नहीं थे? तो खिलाफत आंदोलन में Gandhi ji थे, वैयक्तिक सत्याग्रह में थे, स्वदेशी आंदोलन में Gandhi ji नहीं थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो स्वदेशी आंदोलन होता है वो उन्नीस सौ सॉरी 1905 बंगाल विभाजन के कितने दिन बाद स्टार्ट होता है? मैंने बताया था कि टोटल अगर बंगाल विभाजन 20 जुलाई को, सॉरी 20 जुलाई को अनाउंसमेंट होती है कि बंगाल का विभाजन होगा, तो इसके 17 दिन बाद मैंने बताया था, ठीक है, 7 अगस्त में स्टार्ट हो गया था स्वदेशी आंदोलन, ठीक है, तो Gandhi ji उस समय भारत में नहीं थे। अगला आता है कि निम्नलिखित सत्याग्रह में से किसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया? तो बारदोली का जो है वो आपका वल्लभ भाई पटेल करते हैं और ये Gandhi ji नहीं करते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा इसी समय बारदोली की महिलाओं ने इनको जो है सरदार की उपाधि दी थी बारदोली के आंदोलन में, ठीक। तो ये भी प्रश्न पूछता है कि बारदोली किस आंदोलन में सरदार की उपाधि किसने, सरदार वल्लभ भाई पटेल को किसने दी? तो बारदोली की महिलाओं ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी। <clears throat> कह रहा है निम्नलिखित कथनों में से Gandhi ji के संदर्भ में कौन सा सही है? कि जात विहीन अछूतों की दशा में सुधार के लिए कठोर संघर्ष किया, तो बिल्कुल किया। हरिजन नाम से एक पत्रिका निकालते थे, ठीक है, और भी उनके जैसे वो अछूत नहीं मानते थे उन, उन लोगों को, ठीक है, तो उनके साथ बहुत सारा काम करते थे। और आपको वो घटना भी पता है कि जब 1903 में वो आपका जोहान्सबर्ग में थे तो वहाँ पर एक नर्स के तरह से भी वो वर्क करते हैं और श्रम दान देते हैं, ठीक है। दूसरा है कि असहयोग आंदोलन शुरू किया, तो हाँ बिल्कुल शुरू किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया, तो हाँ बिल्कुल शुरू किया। दांडी मार्च के बाद जस्ट सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू होता है, फिर राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होता है, वो नहीं माना जाता है तो फिर से स्टार्ट हो जाता है, यानी कि दो दफा होती है सविनय अवज्ञा आंदोलन। उपयुक्त सभी हो जाएगा आंसर इसका। अगला आ रहा है Gandhi ji के नाम के पहले महात्मा जोड़ा गया, तो ये भी मैंने आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि जब चंपारण सत्याग्रह चल रहा है उसी दौरान जो है रविंद्रनाथ टैगोर इनको क्या कहते हैं, महात्मा कह करके बुला रहे हैं, यहाँ पर भी दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, ये नोट्स में था मेरे। फिर आता है निम्नलिखित में से किसने Gandhi ji को सर्वप्रथम महात्मा के तौर पर संबोधित किया, तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने संबोधित किया, ठीक है। आइए हम लोग देख रहे हैं तैंतीसवां प्रश्न, राष्ट्रपिता किसने कहा, तो 1944 में राष्ट्रपिता कह करके बुलाया है सुभाष चंद्र बोस ने। वन मैन बाउंड्री फोर्स किसने कहा, तो माउंटबेटन ने कहा वन मैन बाउंड्री फोर्स। इसको नोट डाउन करेंगे, मेरे नोट्स में नहीं था इसलिए इसको नोट डाउन कर लेंगे, क्योंकि माउंटबेटन इनके बारे में कहता है कि जो काम पचास हजार हथियारबंद सिपाही नहीं कर सकते थे वो काम Gandhi ji ने कर दिखाया। अगला प्रश्न हम लोग करते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी को आदेशित किया था कि वह भारत में प्रथम वर्ष खुले कान पर मुंह बंद व्यतीत करें। तो मैंने ये बताया भी कि गोपाल कृष्ण गोखले जो उनके पॉलिटिकल गुरु थे वो कहते थे कि एक साल तो चुपचाप मुंह बंद करके कान खोल करके पूरे भारत में घूमो, ठीक है, तो ये काम इन्होंने ही कहा था, ठीक है। चलो देखिए, भारत का भ्रमण करके वास्तविक स्थिति के अवगत होने की सलाह दी थी, खुले कान के साथ मुंह बंद करके। आइए, तो स्टेटमेंट मैंने नहीं बताई थी, स्टेटमेंट नोट डाउन कर लीजिएगा, कहा था उतना अंदाजा लग जा रहा था।
भारतीय राजनीति में प्रवेश करने से पूर्व, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले जी ने कहा था, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। पहला जन भाषण कहाँ दिया? तो पहला जन भाषण आपका वाराणसी में दिया था, तो ये पॉइंट भी मैंने नहीं बताया था। 1916 में जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना हो रही है उसके उद्घाटन समारोह में महात्मा गांधी ने अपना पहला जन भाषण दिया। याद रखेंगे कि जब भी हम लोग जलियांवाला बाग कांड के आसपास की चीज़ें पढ़ेंगे, असहयोग आंदोलन के बेसिकली, तो वहाँ पर तीन चार यूनिवर्सिटीज़ जो है ओपन हुई हैं। आपको बताना है कि 1916 में पहला तो यहाँ दे दिया काशी हिंदू विश्वविद्यालय, मतलब बनारस हिंदू विश्वविद्यालय स्थापित हुआ है। 1919 के आसपास में और 1920 में कौन कौन सा विश्वविद्यालय स्थापित हुआ है, उसमें थोड़ा सा हिंट भी मैं दे रहा हूँ आपको। एक गुजरात में है, एक जामिया मिलिया टाइप का है और एक और है, ठीक है। तो ये आपको आंसर में करना है कि कहाँ कहाँ स्थापित हुआ और कब स्थापित हुआ। अगला है, Gandhi ji ने बंधुआ मजदूरों को मुक्त कराने के लिए अभियान कहाँ से स्टार्ट किया? तो बंधुआ मजदूरों जो अभियान स्टार्ट किया था वो कलकत्ता, एक सेकंड, वो ना कलकत्ता में है, ना गोरखपुर में है, ना बंबई में है और बेसिकली पटना में भी नहीं है, वो है आपके चंपारण में, ठीक है। तो थोड़ा सा क्वेश्चन जो है यहाँ पर भी डाउटफुल लिखा हुआ है, थोड़ा सा गलत है, याद रखिएगा। बंधुआ मजदूरों मतलब बंधुआ मजदूरी जो था, जो कॉन्ट्रैक्ट होता था, तिनकठिया पद्धति, तीन बटा बीस भाग पर नील बोना है, और नील क्या होता था उस समय, इंडिगो का जहाँ पर वो किया जाता था, प्लांटेशन किया जाता था, वो जमीन कुछ वर्ष बाद क्या हो जाती थी, बंजर हो जाती थी। मैंने आपको कहानी बताई थी, ठीक है। लेकिन जबरदस्ती उन लोग के साथ क्या किया गया कि कॉन्ट्रैक्ट कर लिया गया और धीरे धीरे लगान बढ़ाने लगे कि अगर तुम लोग को छोड़ना है तो इतना पैसा चुकाओ, और फिर वो लोग छोड़ नहीं पा रहे थे, इस तरह की कुछ स्थिति थी। तो यहाँ पर भी जो है लिखा हुआ था कि राजकुमार शुक्ल के साथ अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण गए और बंधुआ मजदूरी जो था उससे मुक्ति का सत्याग्रह एग्रेरियन कमेटी पर गठन कराया, ठीक है। चलिए, तिनकठिया पद्धति का मतलब क्या था? तीन बटा बीस भूभाग पर नील की खेती। चंपारण आंदोलन कहाँ हुआ? नील कर्मियों की समस्याओं के समाधान हेतु हुआ। तिनकठिया कानून ये ठीक है, कर लिए हम लोग। चंपारण संघर्ष में किन्होंने महात्मा गांधी का साथ दिया? ठीक है, तो अनुग्रह नारायण और राजेंद्र प्रसाद। तो जब मैं लेक्चर ले रहा था तो तभी मैंने आपसे कहा था कि जो भी नाम आएंगे, ठीक है, फिर से वो चीज़ रिपीट कर रहा हूँ कि जो भी नाम आएंगे उनको हल्के में नहीं लेना है। आप कह दोगे अच्छा ये थी सरोजिनी नायडू थी, चलो छोड़ो ना यार, इतना सारा कौन पूछता है। तो पूछता है, ये यूपीपीसीएस है, UPSC नहीं है दोस्तों। UPSC भी पूछता है, ठीक है, लेकिन यूपीपीसीएस के ऊपर तो थोड़ा भी भरोसा नहीं है। वो क्या पूछ लेगा ये आपकी आंखों के सामने से गुजरा रहेगा, आप नहीं देखोगे, वहां पर रिग्रेट करोगे, वो ऐसी चीजें पूछ लेगा, ठीक है। तो यूपीपीसीएस के साथ कोई खिलवाड़ नहीं। एक बार UPSC के साथ थोड़ा बहुत खिलवाड़ कर सकते हो कि कंसेप्ट बना लिए हैं चल जाएगा काम, लेकिन यूपीपीसीएस के साथ कोई खिलवाड़ नहीं, ठीक। ये बात याद रखिएगा। आप किसी भी टॉपर से पूछ लेना, बहुत सारे आप लोग रील्स शॉर्ट्स देखते रहते होंगे, ये पॉइंट शायद कोई नहीं बताता होगा कि यूपीपीसीएस में ना अगर आप एफर्ट की बात करो, मतलब कि रट्टाफिकेशन की बात करो, तो ज़्यादा रटना पड़ता है। ये आप किसी भी टॉपर से पूछ लेना। चलो तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा अब से। कह रहा है कि Gandhi ji के सहयोगियों में आचार्य जे बी कृपलानी थे, राजेंद्र प्रसाद थे, महादेव देसाई थे, सी एफ एंड्रूज थे, ठीक है। सी एफ एंड्रूज को एक टाइटल दी गई थी, Gandhi ji ने ही दी थी। आप बताइए कि क्या टाइटल थी। फिर था डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिन्हा थे, राजकिशोर प्रसाद, एच एस पोलाक, सबका नाम याद कर लो, दे देगा कि एच एस पोलाक और राजकिशोर प्रसाद मिलेगा ही नहीं आपको देखने में, तो सारे के सारे नाम याद होने चाहिए बिल्कुल one two three four five six eight करके, ठीक है, और याद ही होने चाहिए। उसको कहीं रूम में ऐसे लिख करके चंपारण गांधी प्लस इतने सहयोगी ऐसे चिपका लीजिए, और जब भी घूमते रहिए तो दस बारह नाम जो है याद करिए और अपने छोटे भाई बहनों को बताते रहिए कि चंपारण में ये, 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 ये लोग थे, ठीक है। चलिए आते हैं, निम्नलिखित में से किसने नील की खेती के संबंध में चंपारण में आमंत्रित किया? तो राजकुमार शुक्ल जी ने आमंत्रित किया, राजकुमार शुक्ल जी ने आमंत्रित किया। चंपारण कृषि जांच समिति का सदस्य कौन नहीं था? ठीक है, तो अनुग्रह नारायण जी नहीं थे। अब देखिए ये पॉइंट नोट करने वाला है, किस एग्जाम में आया? आरओ में। तो आरओ जो है ना गंदा पेपर बनाती है, गंदी सोच, गंदी सोच के साथ यहाँ लोग बैठे हुए हैं और इतना घटिया सवाल पूछ देंगे ना, और आपके सामने जब पहला सवाल इतना घटिया आएगा तो आप होपलेस हो जाओगे। तो जब भी आरओ का पेपर देना है तो, तो ये चीज याद रखनी है कि एलिमिनेशन करना है। एलिमिनेशन क्या होता है? छोड़कर आगे बढ़ना, ठीक है, कि 120 क्वेश्चन अगर पूछे जा रहे हैं, 140 क्वेश्चन, तो उस हिसाब से छोड़ के आगे बढ़ना है। ऐसा नहीं कि हमको सब करना है, सब नहीं करना है, हमें छोड़ करके आगे बढ़ना है। कि कृषि जांच समिति के सदस्यों का नाम अभी आपको याद हो गया कि अनुग्रह नारायण नहीं थे, एफ सी स्लाई थे, डी जे रीड थे और महात्मा गांधी थे, लेकिन इस तरह के और भी प्रश्न तो आ सकते हैं, तो इसीलिए सावधान रहना है। फिर है, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात Gandhi ji ने प्रथम सफल सत्याग्रह कहाँ आरंभ किया? तो सफल सत्याग्रह वहीं आपका चंपारण में ही स्टार्ट किया था इन्होंने, तो इसका आंसर आसान है। कह रहा महात्मा गांधी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह प्रारंभ किया तो चंपारण में स्टार्ट किया था। चंपारण के संबंध में कौन सा सही नहीं है? कौन सा नहीं सही है? किसानों से जुड़ा था, सही है। तिनकठिया प्रथा के विरुद्ध था, सही है। जेबी कृपलानी सहयोग दिए, सही है। संपूर्ण भारत के स्तर पर आरंभ किया, ऐसा नहीं है, ठीक है। महात्मा गांधी के चंपारण में विरोध किसने किया? तो एनजी रंगा, काफी इंपॉर्टेंट है, मैंने बताया भी था अपने नोट्स में, एनजी रंगा महोदय ने इसको जो है विरोध किया इसका। अगला प्रश्न है यहाँ पर तिरालीसवां कि भारतीय इतिहास के संबंध में वाइकुम सत्याग्रह जो है उसके संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला है कि अस्पृश्यता और जातिगत विभेद को लेकर के था, तो बिल्कुल सही है, और महात्मा गांधी ने इस सत्याग्रह में भाग लिया, तो ये बिल्कुल सही है। वाइकुम सत्याग्रह जो है इसमें भाग लिया था, और ये कहाँ हुआ था? अस्पृश्यता जातिगत भेदभाव को लेकर के केरल के त्रावणकोर, जो कि केरल का अंग हो चुका है, वहां पर एक सामाजिक विरोध प्रदर्शन था जिसे वाइकुम कहते हैं, और इसको जो है Gandhi ji ने इसमें प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया था, लेकिन निर्देशन और समर्थन इसके साथ था, ठीक है। तो प्रत्यक्षता और अप्रत्यक्षता की बात नहीं की गई है, इसलिए इसको सही माना जा सकता है कि Gandhi ji उसको भाग लिए थे, ठीक है।
अगला है कि कारागार को Gandhi ji ने मंदिर का नाम दिया, किस कारागार को, ठीक है। तो यरवदा जेल में ये बंद हुए थे 1930 के आसपास में, ठीक है, जब ये कर रहे थे आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन, उस दौरान इनको यरवदा जेल में भेजा गया था। <clears throat> तो जो उनका अनुभव था वहाँ के लोगों के साथ, ठीक है, Gandhi ji ने उसको जो है कारागार को मंदिर की संज्ञा दी थी। Gandhi ji ने अपना पहला सत्याग्रह कहाँ किया? तो बहुत आसान है, मजदूरों को कम वेतन दिए जाने के विरुद्ध किया था उन्होंने पहला सत्याग्रह, ठीक है। अच्छा, ये चीज़ पहली क्यों मानी जा रही है? क्योंकि इसमें कहीं भी आपका वो नहीं दिया हुआ है, ठीक है, पहले वाले का जिक्र नहीं किया हुआ है चंपारण का। फिर कह रहा है कि पहली बार भूख हड़ताल कब की है? तो अहमदाबाद की जेल में पहली बार अहमदाबाद की मिल सॉरी अहमदाबाद की मिल स्ट्राइक में इन्होंने भूख हड़ताल की थी। फिर कह रहा है कि कौन सा संघर्ष औद्योगिक श्रमिकों के विरुद्ध था? तो वही था, अहमदाबाद संघर्ष ही था, ठीक है। और कह रहा है अहमदाबाद सूती मिल कारीगर थे, उनको जो है प्लेग बोनस की बात की गई थी ट्वेंटी परसेंट और उसको देने से मुकर गए थे लोग, तो बाद में जो है कमेटी बैठती है उसमें thirty five percent plague bonus इनको Gandhi ji दिला देते हैं। तो किसान आंदोलन और किसान सभा नेक्स्ट चैप्टर है, उसको हम लोग करेंगे। ये जितना मैंने किया है इसी तरीके से आप तेजी से प्रश्न को पहली बार करें और दोबारा भी कुछ दिन के भीतर ही कर लिया करिए, मतलब एक बार एकदम सरसरी निगाह से तेजी के साथ करिए जैसे मैं कर रहा हूँ, ठीक है, और दोबारा खुद से रिवाइज कर लीजिए और नोट डाउन करिए। पहली बार में जितनी चीज़ें मैंने बता दी, जैसे पाँच छः पॉइंट बताए, उसको नोट डाउन कर लो, उसको पढ़ो और फिर दोबारा करो, ठीक है। तो Gandhi ji और उनके प्रारंभिक आंदोलन नाम से ये थंबनेल आएगा, इसको कर जरूर लीजिएगा। जो भी सुझाव होंगे, कमेंट होंगे, उसको आज जरूर कर दीजिए, ठीक है। आज थोड़ी व्यस्तता है इसलिए क्लास का थोड़ा सा जो वो है वो छोटा है। नेक्स्ट टाइम से फिर से हम लोग तीस चालीस प्लस मिनट की क्लासेस लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। अच्छा, एक पॉइंट और, एक पॉइंट और, जो भी दोस्त लास्ट तक इस लेक्चर को देखें वो ये बताएं कि क्या तीन दिन हिस्ट्री और तीन दिन ज्योग्राफी लेकर के आ जाए या तीन दिन हिस्ट्री तीन दिन साइंस लेकर के आ जाए। जिस हिसाब से भी आप लोग का सुझाव रहेगा उस हिसाब से जो है लेक्चर्स आएंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।